This news is presented by Yuvan Trading Company, Didwi Tikkar, Hamirpur. सभी प्रकार के पावर टूल्स, इंडस्ट्रियल टूल्स और आटा चक्की इत्यादि के लिए संपर्क करें।
हिमाचल प्रदेश में करीब एक माह बाद आज से परिवहन सेवाएं बहाल हो गई हैं। सिरमौर जिला में आज से अधिकतर रूटों पर HRTC की बस सेवाएं शुरू हो गई हैं। हालांकि सिरमौर जिला में निजी बस ऑपरेटर हड़ताल पर हैं, मगर इसका कोई खास असर नहीं दिख रहा है, क्योंकि लोग कम संख्या में घरों से बाहर निकल रहे हैं। बस अड्डा नाहन के प्रभारी सुखराम ठाकुर ने बताया कि नाहन डिपो में 72 रूटों पर बसें चलाने के लिए महकमे ने खाका तैयार किया है और अधिकतर रूटों पर बसें सेवाएं शुरू हो गई हैं। उन्होंने कहा कि सवारियों में किसी तरीके से संक्रमण फैलने का खतरा ना रहे, इसके लिए बसों को सैनिटाइज किया जा रहा है।
और जो आज हमारा बसों का संचालन हो रहा है प्रातः सुबह 6 बजे से सरकार के आदेशानुसार 50% जो हमारा ऑक्यूपेंसी का है उस हिसाब से हमारी गाड़ियाँ चल रही है। परंतु ये पाया गया है कि आज उतने मात्रा में यात्री नहीं मिल पा रहे हैं। जैसे जैसे हमारे को जहाँ जिस जिस रूट में हमारे को यात्री मिल रहे हैं उस रूट में हम गाड़ी भेज रहे हैं। और हमने जो खाका तैयार कर रखा है, हमने 72 रूटों का तैयार कर रखा है। और जहाँ तक सैनिटाइज का हम चालक प्रचालक उपलब्ध करवा रहे हैं, बस से सैनिटाइज की जा रही है और सोशल डिस्टेंस है वो पूरा मेंटेन किया जाएगा। यात्री बिना मास्क के कोई नहीं बैठेगा बस में। और मेरा यात्रियों से भी निवेदन रहेगा कि वो चालक प्रचालक का सहयोग करे, मास्क लगाए प्रॉपरली और चालक प्रचालक को जहाँ भी दिक्कत है वहाँ उसका सहयोग करे। चालकों वो व्यवस्था चालकों प्रचालकों को सैनिटाइज दिया जा रहा है और उसका जो चालक का कैबिन वो पहले ऑलरेडी अलग से है पहले ही, और 1 2 3 नंबर जो सीट है जो एक उसमें परिचालक बैठेगा। अभी तक जो आदेश है उसमें जैसे भी ये मार्क कर दिया जाएगा तो आज पिछली कल मार्केट बंद थी और आज उसमें जो है जैसा पिछली साल किया है उस साल हम उसको जो 4, 5, 6 उसमें हम बेंच लगा देंगे, बंद कर देंगे, या तो हम उसमें रस्सी बांध देंगे। इस हिसाब से हमने पिछले साल किया था। 35 दिनों का जो हमारा नुकसान है प्रतिदिन के हिसाब से कम से कम प्रतिदिन हमारा जो 8 लाख का नुकसान हुआ है। लेकिन अभी उम्मीद है कि सरकार उसमें कुछ हमारा को अनुदान देगी।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम रमेश शर्मा है और मैं jeevan utsah news का मुख्य संपादक हूं। पिछले 2 वर्षों में हिमाचल के अलग अलग जिलों में काम करते हुए हम इस चैनल को आगे बढ़ा रहे हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं आप निराश नहीं होंगे। भले आप एक महीना इस चैनल को फॉलो करके देखिए, आपको मिलेंगे यहां जागरूकता से जुड़ी हुई वीडियो और आपके परिवार, आपके समाज से जुड़ी हुई वीडियो। सर्च कीजिए jeevan utsah news फेसबुक पे और यूट्यूब पे।